हाय फ्रेंड्स, UP Ka Tadka चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे काली उड़द की दाल की रेसिपी, जिसको हम छिलके वाली उड़द की दाल भी कहते हैं। इस दाल की रेसिपी बच्चों और बड़ों सभी को पसंद आएगी। तो फिर चलिए छिलके वाली उरद की दाल की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिए एक कटोरी छिलके वाली उरद की दाल। वेट में ये होगी लगभग डेढ़ सौ ग्राम। तो सबसे पहले हम इस दाल को पानी से अच्छे से धुल लेंगे। तो अब हम कुकर में दो बड़ी चम्मच सरसों का तेल लेंगे और इसको गर्म करेंगे। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। जीरा हमारा चटकने लगा है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे छः से सात लहसुन की कलियाँ, जिनको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और साथ में डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसको भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और इसके साथ ही हम डालेंगे तीन सूखी खड़ी लाल मिर्च। तो अब हम लहसुन को सुनहरा होने तक भूनेंगे। लहसुन हमारा हल्का सुनहरा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो तेज पत्ता और थोड़ी सी हींग और इनको धीमी आंच पर हम आधा मिनट के लिए भूनेंगे। हमें इनको लगातार चलाते हुए भूनना है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा साइज का प्याज, जिसको मैंने ऐसे ही रफली चॉप कर लिया है। और प्याज को भी हम हल्का सुनहरा होने तक भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं कि प्याज का कलर चेंज हो गया है। हमें प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इनको एक मिनट तक भूनेंगे। तो मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज़ का टमाटर, जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो ध्यान रखिएगा, टमाटर को हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और इन्होंने ऑयल भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला और इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे काली उड़द की दाल। को डालकर हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी मैंने यहाँ पर दो ग्लास यूज किया है और पानी को डालकर हम इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब हम पैन के ढक्कन को बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसमें तीन सीटी आने तक इसको पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि पहली, फिर दूसरी।
और तीसरी सीटी आ गई है, अब हम गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को गैस से हटाकर प्रेशर कुकर की गैस को आराम से निकलने देंगे। तो कुकर की गैस अच्छे से निकल गई है, अब हम दाल को चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि दाल हमारे अच्छे से पक गई है। अगर आपकी दाल खड़ी रह गई है तो आप इसमें एक सीटी और लगा सकते हैं। अगर आपको दाल पतली लग रही है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए खुला पका लें। तो मुझे तो दाल एकदम परफेक्ट लग रही है, ना ये ज़्यादा गाढ़ी है और ना ज़्यादा पतली। तो अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इस दाल में शुद्ध देसी घी डालकर चपाती और जीरा राइस के साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो लास्ट में हम बारीक कटी हरी धनिया से इसको गार्निश करेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ में बनी बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरी लेटेस्ट रेसिपी आपको मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।